studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप देख रहे होंगे पिछले साल से जब से रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ है, पूरे दुनिया के अंदर एक बड़ी चर्निंग देखने को मिल रही है। जो जियोपॉलिटिक्स है उसके अंदर एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। कौन सा देश किस ब्लॉक के साथ जाएगा अभी भी नहीं पता। जैसे कि फॉर एग्जांपल सऊदी अरब, सऊदी अरब पहले वेस्टर्न कंट्रीज के साथ, यूएस के साथ काफी स्ट्रांग रिलेशन रखता था, लेकिन पिछले एक साल से देखने को मिल रहा है कि सऊदी अरब अब रशिया और चाइना के साथ यहां पर आ चुका है। तो अभी क्या है कि जो BRICS कंट्रीज का समूह है, that is Brazil, Russia, India, China and South Africa, ये जो पांच देशों का समूह है, इसके अंदर भी एक बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। और वो ये है कि चाइना और रशिया एक तरफ हैं, वो चाहते हैं कि इसको फर्दर एक्सपैंड किया जाए। यहां पर जो सऊदी अरब है, इंडोनेशिया है, इस तरह के देशों को इसके अंदर शामिल किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ भारत और Brazil हैं जो चाहते हैं कि नहीं, हमें इसको एक्सपैंड नहीं करना चाहिए। अब इसी को देखते हुए क्या हुआ है, जो बड़ी खबर ये आई है कि जो समिट होनी है अगस्त के महीने में, इसी महीने के फोर्थ वीक में जो पूरी समिट होनी है, उसमें भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी South Africa नहीं जाएंगे, ऐसा रॉयटर्स की तरफ से बोला गया है। तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा एग्जैक्टली हो क्या रहा है, इसका मतलब क्या है, काफी कुछ जानने को आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई भी बैच लेना चाहते हो, प्योर इंग्लिश में, प्योर हिंदी में या फिर इंग्लिश बैच, और अगर आप प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी करना चाहते हैं, मतलब ऐसा बैच जिसमें आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं मिलेगी, आप सब कुछ आपको इसी बैच के अंदर मिल जाएगा। तो सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर आपको यूज करना है code Ankit live. Ankit live code use करने से आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, खबर क्या आई है। देखो मैं आपको बता दूं कि BRICS समिट हर साल होता है। जैसे आपने एससीओ के समिट के बारे में सुना होगा, जी ट्वेंटी का समिट हो गया, ये हर साल होते हैं। और लीडरशिप समिट जो होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, मतलब दुनिया के जो लीडर्स हैं, उस पर्टिकुलर मेंबर्स के जो कंट्रीज के मेंबर्स के जो लीडर्स हैं वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो जो लीडरशिप समिट है BRICS का, वो South Africa के जोहान्सबर्ग में ट्वेंटी सेकेंड से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त के बीच में ये कंडक्ट कराया जाएगा। तो अभी तक क्या था कि PM Modi वहां पर जाएंगे और ऐसा लग रहा था, लेकिन अब खबर यह आई है, बताया जा रहा है कि PM Modi शायद South Africa नहीं जाएंगे, इन पर्सन नहीं जाएंगे, वो वर्चुअली हो सकता है कि इस समिट को अटेंड करेंगे। यहां पर मैं आपको यह भी दिखा दूं कि कैसे हर साल यहां पर जो समिट है वो कंडक्ट कराई जाती है। जैसे भारत भी इसको कंडक्ट कराया था 2021 में, इसकी जो प्रेसिडेंटशिप है वो भारत के पास थी, लेकिन क्या था कि उस समय कोविड का दौर चल रहा था, तो इसकी वजह से इन पर्सन समिट नहीं हुआ था और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ था। और उसके पहले भी आप देखोगे तो 2016 में भी भारत के अंदर हुआ था और गोवा में यह हुआ था, ताज एक्सोटिका जो रिजॉर्ट है वहां पर यह कंडक्ट कराया गया था। तो यह हर साल होता है और भारत का भी नंबर आता है हर पांचवें साल में। तो यहां पर क्या है कि ऑलरेडी Russia के राष्ट्रपति का अगर आप देखोगे व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने पहले ही डिनाई कर दिया था कि मैं इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करूंगा। उसका मैं आपको एक कारण बताता हूं। आपने देखा होगा कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उन्होंने सैंक्शंस लगा दिया है पुतिन के ऊपर। जो आईसीसी है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, उन्होंने अरेस्ट वारंट जारी किया है। अब प्रॉब्लम क्या है ना कि South Africa आईसीसी का मेंबर है। अब क्या होगा कि अगर पुतिन South Africa चले जाते तो South Africa के ऊपर बहुत ज्यादा दबाव होता कि वो पुतिन को अरेस्ट कर लें। मान लो अगर पुतिन भारत आते हैं तो भारत के ऊपर दबाव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भारत आईसीसी का पार्ट नहीं है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का पार्ट नहीं है, तो भारत के ऊपर दबाव नहीं होता। लेकिन South Africa क्योंकि ये आईसीसी का पार्ट है तो उसके ऊपर प्रेशर होता कि वो पुतिन को अरेस्ट करें। लेकिन फाइनली ये डिसाइड किया गया कि व्लादिमीर पुतिन इसके अंदर इन पर्सन पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही करेंगे। वैसे आपको याद होगा पिछले महीने जब एससीओ की समिट हुई थी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो पहले लग रहा था कि वो भी यहां पर, अ, इन पर्सन समिट होगा, अ, Russia के प्रेसिडेंट, China के प्रेसिडेंट, ये सब भारत आएंगे। लेकिन फाइनली इसको भी भारत के द्वारा चेंज किया गया और ये वर्चुअल समिट कंडक्ट कराया गया और कोई ऑफिशियल रीजन नहीं बताया गया है। एससीओ समिट जो है देखिए ये तब हो रहा है जब आपने देखा होगा कि PM Modi अभी यूएस के दौरे से आए हैं, तो यूएस के साथ भारत के रिलेशंस अच्छे चल रहे हैं। ऑल्दो मैं आपको बता दूं यूएस और यूरोपियन कंट्रीज चाहते थे कि हम Russia को कंडेम करें, उसका जो वॉर किया गया है उसको कंडेम करें, लेकिन हमने किया नहीं है। इंस्टेड अगर आप देखोगे तो भारत ने जो ट्रेड है Russia के साथ वो यहां पर बढ़ा दिया है। और इस साल आपको पता है कि जी ट्वेंटी की भी समिट होनी है, तो ये तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होगा। सितंबर के महीने में ये जो जी ट्वेंटी की समिट होगी, क्या इसमें व्लादिमीर पुतिन पार्टिसिपेट करेंगे नहीं करेंगे, वो यहां पर देखना होगा। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार भारत के प्रधानमंत्री South Africa क्यों नहीं जा रहे हैं? इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि China और Russia चाहते हैं कि BRICS को एक्सपैंड किया जाए, मतलब कि भारत ये नहीं चाहता। मैं आपको बता दूं कि भारत पिछले कुछ समय से काफी सावधान हो चुका है, क्योंकि जितने भी ग्रुपिंग्स अगर आप देखोगे, BRICS की बात करें, एससीओ की बात करें, उन सब में आपको China के अलाइज देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं China क्या चाहता है कि उनके जो पार्टनर्स हैं, उनकी जो मित्रता है जिन देशों के साथ, उन देशों को इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में शामिल कर लिया जाए। तो इससे होगा क्या कि यहां पर China और बाकी देश मिलकर भारत के ऊपर प्रेशर बना सकेंगे। तो भारत ये नहीं चाहता, भारत अभी नहीं चाहता कि यहां पर BRICS को एक्सपैंड किया जाए। और आपको पता ही है भारत और China के रिलेशंस 2020 से काफी खराब चल रहे हैं, स्पेशली जो गलवान वैली वाला इंसिडेंट हुआ था। तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि China आखिरकार इसको एक्सपैंड करना क्यों चाहता है, क्योंकि मैं आपको बताऊं तो क्या है ना कि सऊदी अरब और इंडोनेशिया ये दो ऐसे देश हैं जो कि काफी ज्यादा कोशिश कर रहे हैं कि BRICS का पार्ट बन जाए, और China इनको पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा है क्योंकि China का सऊदी अरब और इंडोनेशिया के साथ बहुत अच्छा रिलेशन है। तो अगर मान लो BRICS के अंदर ये जो पांच देश हैं और दो और देश इसके अंदर आ जाएंगे, इंडोनेशिया और सऊदी अरबिया, वो काफी ज्यादा सपोर्ट करेंगे चाइना की हर एक बात को लेकर। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं भारत को खतरा है कि वो कॉर्नर हो जाएगा, उसकी, उसका बहुत सारा आवाज जो है वो दबाने की कोशिश की जाएगी और एक प्रकार से यूएस को काउंटर करने के लिए भी ऐसा चाइना कर सकता है। तो क्या है कि चाइना अपने फेवर में इस तरह की चीजें करना चाहता है, लेकिन भारत इसको रोकना चाहता है, भारत नहीं चाहता ऐसा हो। और सिर्फ यही नहीं, मैं आपको यह भी बता दूं, दुनिया के बहुत से ऐसे देश हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि वो BRICS के अंदर शामिल किए जाएं और इसीलिए वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं उनको बहुत ज्यादा डर है कि कहीं ना कहीं अगर BRICS इसी तरह से एक्सपैंड होता रहा तो इसकी वजह से आगे चलकर हो सकता है ये एंटी यूएस और एंटी यूरोपियन यूनियन ग्रुप बन सकता है। और इसी की वजह से आप देखोगे ये सारे जो कंसर्न्स हैं इसकी वजह से Brazil नहीं चाहता इसको एक्सपैंड किया जाए। जहां तक भारत की बात है, भारत ने बेसिकली ये कहा है कि सबसे पहले तो यहां पर एक क्लियर कट रूल बनाया जाए, मतलब कौन से देश BRICS के अंदर शामिल हो सकते हैं, किसको शामिल नहीं होने दिया जाएगा, इसको लेकर एक क्लियर कट रूल होना चाहिए। सब कुछ जब एक तय हो जाएगा, स्टैंडर्ड हो जाएगा, यूनिफॉर्म हो जाएगा, तब हम डिसाइड कर सकते हैं कि किसको शामिल करना है कि नहीं। ऐसे नहीं कि चाइना चाहता है कि इंडोनेशिया और सऊदी अरब को इसके अंदर शामिल किया जाए तो हम इसको मान लें, ऐसा नहीं हो पाएगा। अब ये सारे डिसीजन देखिए कंसेंसस से लिए जाते हैं। इस तरह के जो ग्रुपिंग्स होते हैं, अब ये पांच देश हैं, अगर भारत मना कर देगा तो ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती यहां पर उनको शामिल कर दिया जाएगा। लेकिन आपको समझना है भारत के भी कंपल्शन हो सकते हैं, क्योंकि भारत का रिलेशन ऐसा नहीं है कि कोई सऊदी अरब के साथ खराब है। भारत का रिलेशन सऊदी अरब के साथ पिछले कुछ समय से काफी अच्छा हुआ है, इंडोनेशिया के साथ भी अच्छा हुआ है। तो भारत को एक बहुत ही बैलेंसिंग रोल प्ले करना पड़ेगा। अब क्योंकि सऊदी अरब और इंडोनेशिया का रिलेशन चाइना के साथ कुछ ज्यादा ही अच्छा है, इसकी वजह से भारत को डर है कि इस तरह के ग्रुपिंग के अंदर उसको दबाने की कोशिश की जाएगी। अब चाइना इन सारे चीजों को लेकर क्या कह रहा है, मैं आपको बता दूं, चाइना की फॉरेन मिनिस्टर, मिनिस्ट्री ने यह कहा है कि इसके बारे में, इसका जो एक्सपेंशन प्लान है उसको लेकर पिछले समिट में पिछले साल ऑलरेडी इसको लेकर डिस्कशन हुआ था और तय हो गया था कि इसको हम एक्सपैंड करेंगे। तो इसी की वजह से हम चाहते हैं कि यहां पर एक पॉलिटिकल कंसेंसस बन सके ताकि इसके अंदर और ज्यादा देशों को शामिल किया जा सके। फिर इसके साथ साथ आपको पता ही होगा कि BRICS के अंदर भी काफी ज्यादा बात चल रही थी कि इसकी जो इकोनॉमिक फोर्स है, इसका जो सिग्निफिकेंस है वो बढ़ाया जाए, और इसलिए डिस्कशन हो रहा था कि एक कॉमन करेंसी भी लाई जा सकती है BRICS देशों के साथ में। लेकिन मैं आपको बता दूं, भारत का क्लियर तौर पर स्टैंड आया था, हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ-साफ कह दिया था थर्ड ऑफ जुलाई को कि भारत अभी प्लान नहीं कर रहा है किसी भी प्रकार से BRICS currency के अंदर शामिल होने का। मतलब अगर मान लो BRICS currency लाई भी जाती है तो भारत इसका पार्ट नहीं होगा, क्योंकि एस जयशंकर साहब का कहना था कि देखिए हम अभी कोशिश कर रहे हैं कि हमारी जो करेंसी है रूपी, उसको स्ट्रेंथन किया जाए, उसको और ज्यादा स्ट्रॉन्गर बनाया जाए। और भारत ने यहां पर जस्टिफिकेशन भी दिया था, देखिए कि भारत की इकोनॉमी अगर आप BRICS देशों में देखोगे तो भारत की इकोनॉमी इस समय काफी स्ट्रांग है BRICS देशों के अंदर, तो भारत को आवश्यकता नहीं है इस तरह के कॉमन करेंसी बनाकर उसके अंदर ट्रेड करने की। इससे एक तरह से भारत को ही नुकसान होगा। तो भारत चाहता है कि अभी हमारे रुपी को ही एक प्रकार से और ज़्यादा स्ट्रांग बनाया जाए। जहां तक भारत के स्टैंड की बात है, भारत क्या कह रहा है एक्सपेंशन को लेकर, वैसे मैं आपको बता दूं कि क्या है ना कि ये जो एक्सपेंशन का प्लान है इसको लेकर ऑलरेडी ड्राफ्ट जो रूल्स हैं वो ऑलरेडी बनाए जा चुके हैं। अब ये जो समिट होगा ट्वेंटी सेकेंड से लेकर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त के बीच में, इसमें ये ड्राफ्ट रूल को क्या एक्सेप्ट किया जाता है कि नहीं किया जाता है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप भारत की तरफ से देखोगे तो भारत ने ये स्टैंड दिया है एक्सपेंशन को लेकर कि अगर हमें BRICS देशों के अंदर और भी देशों को शामिल करना है तो हमें कंसिडर करना चाहिए उन देशों को जो कि इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं, जो डेमोक्रेसीज हैं, जैसे कि अर्जेंटीना हो गया, नाइजीरिया हो गया। मतलब ये सब देश अगर आप देखोगे तो वो इमर्जिंग इकोनॉमीज में आते हैं, डेमोक्रेसी में आते हैं। अब अब सऊदी अरब तो कोई डेमोक्रेसी है नहीं, वो तो एक ऑटोक्रेटिक रूल का देश है, डायनेस्टिक रूल का देश है। तो यहां पर भारत का यही तर्क है और भारत यही चाहता है कि जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं, उन्हीं को इस इन देशों के अंदर, BRICS के अंदर यहां पर शामिल किया जाए। अगर मान लो सऊदी अरब को अगर शामिल किया भी जाता है तो उस केस में जो सऊदी अरब के प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो एक प्रकार से कोशिश करेंगे कि उन्हीं की इकोनॉमी को यहां पर ज्यादा प्रोग्रेस मिलाई जाए। वैसे अगर आप देखोगे तो इस समय Russia, China और सऊदी अरब काफी ज्यादा क्लोज आ चुके हैं और इस समय अगर हम देखें तो चाइना सबसे ज्यादा, मतलब सऊदी अरब से अगर कोई सबसे ज्यादा ऑयल खरीदता है इस समय तो वो चाइना ही है। और और Russia और, और, और सऊदी अरब का भी रिलेशन इसीलिए अच्छा है क्योंकि ओपेक प्लस अलायंस के ये पार्टनर्स हैं आपस में। तो देखना होगा कंक्लूजन क्या निकलता है। देखो BRICS बना था 2009 और 2010 में। पहले तो आपको पता है ना South Africa इसका पार्ट नहीं हुआ करता था, South Africa जब मिला तब इसका नाम बन गया BRICS. तो 2009 में जो ये पूरा ब्लॉक बना था उसने कई सारे चैलेंजेस फेस किए हैं। जियोपॉलिटिकल जो इन्फ्लुएंस है, वेस्टर्न कंट्रीज का दबाव यहां पर फेस किया है। करेंटली अगर आप देखोगे तो BRICS मेंबर्स रिप्रेजेंट करते हैं 42% of world's population and account for 23% of global GDP. और साथ ही साथ ट्रेड के मामले में देखें तो दुनिया की 18% ट्रेड ये रिप्रेजेंट ये पांच देश अकेले करते हैं। तो यहां पर देखना होगा क्योंकि अगर इसमें कोई भी बदलाव होता है तो एक बड़ा जियोपॉलिटिकल चेंज आपको देखने को मिल सकता है दुनिया भर में। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल से समझ में आया होगा कि आखिरकार चाइना क्या चाहता है और भारत इस चीज को अपोज क्यों कर रहा है। और इसीलिए कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी जी शायद इस समिट के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, जहां तक अभी तक खबर आई है। खैर जाने से पहले क्योंकि हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें और रिसेंटली नेटो की काफी चर्चा हुई थी, आपको पता होगा नेटो के दो मेन दो हेडक्वार्टर हैं बेसिकली, एक मेन हेडक्वार्टर है, एक मिलिट्री हेडक्वार्टर है। ये दोनों हेडक्वार्टर कहां पर हैं ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच लेना चाहते हैं, जस्ट Use the code Ankit live, क्योंकि ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है ताकि आप इन कोर्सेज के अंदर अवेल कर सकें। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।